अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेटा लास्ट लेक्चर में हमने ये देखा था कि जब करंट लूप को मैग्नेटिक फील्ड में डाला जाए तो वो करंट लूप टॉर्क एक्सपीरियंस करता है और वो टॉर्क की वजह से रोटेशन हो जाती है। तब तक रोटेशन हो जाती है जब तक कि मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट और मैग्नेटिक फील्ड अलाइन ना हो जाए, ठीक है। तो आज हम इसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेस देखेंगे, कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। एक बात लेकिन कंफर्म है, जो टॉर्क होता है जब भी करंट लूप को मैग्नेटिक फील्ड में डालते हैं, टॉर्क किसके बराबर होता है? M B sine alpha. M is magnetic dipole moment of the loop, B is the external magnetic field in which loop has been placed, and alpha is the angle between magnetic field and normal to the loop. Loop का नॉर्मल मैग्नेटिक फील्ड के साथ क्या एंगल बनाएगा। फाइन। तो इसी के ऊपर एक छोटा सा क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे। देख लीजिए क्वेश्चन क्या है। सर्कुलर लूप, हमारे पास एक सर्कुलर लूप है, a circular loop of length जिसका सरकमफ्रेंस जो है वो एल है, of length L, and carrying current, इस लूप में बेटा करंट भी है, and carrying current I, and carrying current I is placed in a magnetic field, is placed in a magnetic field, is placed in a magnetic field, ठीक है, एज शोन, एज शोन, ठीक है। फाइंड टॉर्क, हमें टॉर्क ढूंढना है, हमें टॉर्क ढूंढना है बेटा, ठीक है। तो क्या किया जाए? क्वेश्चन बहुत सिंपल है। हमारे पास एक लूप है, सर्कुलर लूप है, इसमें करंट फ्लो हो रही है और इसको हमने मैग्नेटिक फील्ड में डाला, डाल दिया है। और अगर आप देखेंगे लूप जो है, लूप का प्लेन और मैग्नेटिक फील्ड जो है ये एक ही सेम प्लेन में है। लूप और मैग्नेटिक फील्ड बेटा एक ही प्लेन में है, बोर्ड के प्लेन में है दोनों। फाइन। तो टॉर्क किसके बराबर होता है? हमें टॉर्क ढूंढना है। सबसे पहले मुझे बताइए टॉर्क होता है एम बी साइन अल्फा, ठीक है बेटा। सो टॉर्क जो आएगा, M is magnetic dipole moment, अगर इसमें करंट आई है तो इसका एरिया ए है, तो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट के बदले लिखेंगे करंट इनटू एरिया, ठीक है। बी दिया हुआ है मैग्नेटिक। अल्फा किस किस के बीच में एंगल होता है? नॉर्मल और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में। मैग्नेटिक फील्ड आगे है और लूप का नॉर्मल ये है, है ना, बाहर की ओर। लूप का नॉर्मल ये, मैग्नेटिक फील्ड ये, alpha is the angle between normal and magnetic field, वो यहाँ पे 90 है, साइन 90 जो है वो 1 आ जाएगा फिर, it is sine 90, okay. So it is torque equal, torque होगा करंट इनटू एरिया, करंट I है, इसका एरिया क्या होगा? Pi r square. So I simply write pi r square, B आएगा magnetic field, sine 90 is 1। Okay, इसका रेडियस नहीं दिया हम, हम निकाल सकते हैं, इसकी सरकमफ्रेंस इसका एल दिया है, टोटल लेंथ जो है वो एल है। सरकमफ्रेंस किसके बराबर होता है? टू पाई आर, यानी टू पाई आर किसके बराबर है? एल के। तो रेडियस किसके बराबर आएगा? एल बाई टू पाई के। समझ आया? ओके, तो रेडियस के बदले लिखेंगे एल बाई टू पाई, तो टॉर्क क्या आ जाएगा? आई इंटू पाई। रेडियस के बदले लिखेंगे, चूंकि L R square, R square है ना, तो मैं लिखूंगा L square by two pi square, यानी फोर पाई स्क्वायर। एल को भी स्क्वायर मिलेगा, टू को भी स्क्वायर, पाई को भी स्क्वायर, because are को स्क्वायर है। समझ आया? और यहाँ पे क्या आएगा? B magnetic field, pi pi cancel होगा and you will get the answer. तो आंसर क्या मिलेगा आपका? शाबाश, that is equal to I L square B by four pi. So this will be the torque experienced by the circular loop. Okay, इसी के साथ लेकिन इसका और एक पार्ट भी है। क्वेश्चन ये है कि इफ, अगर हम क्या कर रहे हैं, if the same length of wire is used to form the square loop, अगर हम इसी लेंथ को यूज करेंगे हम स्क्वायर लूप बनाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन इसका दूसरा पार्ट है, if same wire is used, if same length is used to form square loop, what will be the torque? Torque क्या होगा? तो मैं लिख रहा हूँ, दूसरा पार्ट है इसका, if same length is used to form, क्या बनाएंगे? स्क्वायर लूप। स्क्वायर लूप अगर हम बनाएंगे तो बताइए टॉर्क कितना होगा, ठीक है बेटा। तो यहाँ पे अभी सर्कुलर लूप नहीं है, यहाँ पे आपको भी स्क्वायर लूप है, फाइन, वह है स्क्वायर लूप, मैग्नेटिक फील्ड वही है। ओके, तो मुझे बताइए यहाँ पर अभी क्या हो जाएगा। ये वाला अगर सीन हम देखेंगे, फिर से टॉर्क किसके बराबर आएगा? टॉर्क आएगा M B sine alpha, alpha फिर से 90 है, so sine 90। Torque will be equal to magnetic dipole moment कितना होगा इसका? Current into area, B magnetic field है, करंट I है, लेकिन अभी इसका एरिया क्या होगा, चूंकि स्क्वायर लूप है। ओके, ये टोटल लेंथ एल है, तो एक साइड कितना होगा? एल बाई फोर, ये वाला साइड भी एल बाई फोर होगा, हर एक साइड होगा एल बाई फोर, because इसकी टोटल लेंथ है एल। तो इस स्क्वायर का एरिया किसके बराबर होता है? साइड स्क्वायर। तो एरिया के बदले क्या लिखेंगे? शाबाश, साइड कितना है इसका? एक है ना, L by four, so area के बदले लिखेंगे साइड स्क्वायर, यानी एल बाई फोर स्क्वायर, और बी आएगा यहाँ पे। So it is magnetic dipole moment I L square by 4 square is 16 into B. So this will be the torque experienced by the loop. अगर आपका लूप जो है वो स्क्वायर लूप है, समझ आई बात? तो और यहाँ पे एक बात तो कंफर्म है, जो टॉर्क हमारा आया, जो, अ, पहला वाला टॉर्क जो आया था, पहला वाला टॉर्क वो आया था ये I L square B by four pi, I L square B by four pi आया था, इनिशियल टॉर्क आया था I L square B by four pi. तो यहाँ पे क्या आया, ये आया 16, ये तकरीबन 12 के आसपास आ जाएगा, यानी पहला वाला टॉर्क ही ज़्यादा होगा, ठीक है ना, पहला वाला टॉर्क ही ज़्यादा होगा, because अगर हम एक लेंथ को, एक वायर को सर्कल भी बनाएंगे और स्क्वायर भी बनाएंगे, सर्कल का एरिया ज़्यादा होता है, तो मैग जब एरिया ज़्यादा होगा तो ऑटोमेटिकली मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट ज़्यादा होगा, टॉर्क ज़्यादा होगा। That means circle वाले में टॉर्क होगा ज़्यादा, सर्कल वाले केस। फाइन, तो आगे बढ़ेंगे। देख लीजिए एक छोटा सा क्वेश्चन है हमारे पास। आपके पास एक करंट लूप है, चलिए ये एक लूप है, ठीक है, लेकिन करंट लूप का प्लेन जो है वो एक्स एक्सिस के साथ 37 डिग्री का एंगल बना रहा है, ठीक है, ओके। इसके बाद अब करंट लूप का प्लेन that means जो एंगल बना रहा है 37 डिग्री एंगल बना रहा है, तो लूप का नॉर्मल कितना एंगल बना रहा होगा? फिर लूप का नॉर्मल अगर हम ड्रॉ करेंगे, लूप का नॉर्मल कितना एंगल बना रहा होगा, 90 माइनस थर्टी सेवन यानी 53 डिग्री है कि नहीं। लूप का नॉर्मल जो एंगल बना रहा होगा वो 53 बना रहा होगा, तो टॉर्क किसके बराबर होता है, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, टॉर्क किसके बराबर होता है, एम बी साइन अल्फा, ठीक है। तो वो वो तो that means alpha जो आपका यहाँ पे अल्फा कितना है, लूप का प्लेन बना रहा है एक्स के साथ 37 डिग्री, तो that means loop का प्लेन जो है ये बना रहा था एक्स एक्सिस के साथ एंगल कितना बना रहा होगा, 90 माइनस लूप का नॉर्मल, ठीक है, 37, and that is 53 degree obviously. अब बताइए टॉर्क किसके बराबर होता है, मैंने सिर्फ मैंने इसलिए ये लिया because magnetic field X axis के अलोंग है, ठीक है, तो मुझे बताइए, इसलिए मैंने देखा कि लूप का नॉर्मल एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है, so it is M B sine alpha, ठीक है। टॉर्क किसके बराबर आएगा, what is magnetic dipole moment, N times current into area, because इसमें एन टर्न्स है लूप में, ठीक है, और साथ में बी मैग्नेटिक फील्ड है, वो आई एक्सिस के एक्स एक्सिस के अलोंग है, तो बी not sine alpha कितना है, 53 डिग्री, ठीक है। तो टॉर्क जो आएगा it is N, it is I, इसका एरिया किसके बराबर होगा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, यानी ए इंटू बी, और साथ में आएगा बी not sine 53 होता है four by five. So this will be the torque experienced by the loop. In fact आप अगर टॉर्क के डायरेक्शन आप मुझे बता सकते हैं टॉर्क कहाँ से होगा, टॉर्क कहाँ से होगा, अगर हम देखेंगे टॉर्क के डायरेक्शन जो होगी, ठीक है, वो कहाँ से होगी, अब देख लीजिए आराम से, मैग्नेटिक फील्ड कहाँ से है, एक्स डायरेक्शन में है, मैग्नेटिक फील्ड एक्स डायरेक्शन में है, ठीक है, और लूप का नॉर्मल जो है वो करंट ये है, नॉर्मल कुछ यहाँ से होगा, यहाँ से नॉर्मल होगा, ठीक है। सो that means आपको अब M cross M cross B करना है, बट ये ऑलरेडी अगर हम देखेंगे ये बेसिकली है 180 माइनस थर्टी फाइव, फिफ्टी थ्री, ठीक है। सो that means अगर आप इसके डायरेक्शन भी ढूंढना चाहते हो, या, या दूसरा तरीका ये भी है, मैं सबसे पहले क्या करूँगा, मैं इसको, इस एरिया को वेक्टर फॉर्म में मैं लिखूंगा। अगर हम वेक्टर फॉर्म में भी निकालना चाहेंगे, वैसे भी आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। एरिया का वेक्टर आप मुझे बता सकते हैं एरिया किसके बराबर होगा, शाबाश, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। लेंथ की अगर मैं इनको नाम दूंगा A B C D, vector form में एरिया, सो लेंथ है ए बी, ब्रेड्थ कितनी है बी सी।
ए बी क्या लिखेंगे, ए बी, ए वाली ये वाली लेंथ है ना, सो that means ये लेंथ का यहाँ से जो है ये 37 डिग्री है, 37 डिग्री है, तो ए बी लेंथ इसके बराबर आएगा, यहाँ से यहाँ तक कितनी लेंथ है ए, और साथ में आपको यूनिट वेक्टर साथ डालना पड़ेगा, that means cos 37 I cap, शाबाश, प्लस ये एक तो इसका एक तो यहाँ से कंपोनेंट होगा और जेड एक्सिस के अलोंग कंपोनेंट होगा, या अगर आप इसको वाई एक्सिस, सॉरी इसको अगर आप जेड एक्सिस कहेंगे, इसको वाई एक्सिस कहेंगे, ठीक है बेटा। तो मुझे बताइए यहाँ पे क्या आएगा, आ, मैंने इस लेंथ वेक्टर को कंपोनेंट्स में लिख लिया, इसका यहाँ से कॉस कंपोनेंट होगा, यहाँ से sine, so A cos 37 I cap, हाँ प्लस क्या आएगा साइन 37 जे कैप। समझ आया? या अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो मैं ऐसे भी लिखूंगा, ए बी जो आएगा it is A cos 37 I cap, ये वाला है जेड डायरेक्शन, तो क्या आएगा प्लस ए, शाबाश, हाँ ए ये क्या है sine 37 J cap, sorry K cap, 37 K cap. ये हमने लिखा क्या ए बी, अगर आप बी सी लिखेंगे, बी की बी सी की लेंथ क्या है बी, और ये वाई डायरेक्शन में है तो क्या लिखेंगे एरिया, that means cross करेंगे इसके किसके साथ, बी सी के साथ, बी सी क्या है बी और ये जे डायरेक्शन है, यहाँ से आपको एरिया निकल के आएगा, ठीक है। तो अगर आप एरिया निकालना भी चाहते हैं तो ये बनेगा ए कॉस 37 कितना होता है, शाबाश, कॉस 37 होता है four by five, so I will simply write it is four by five I cap plus A sine 37 होता है three by five J cap. इसको क्रॉस करेंगे किसके साथ, बी जे कैप के साथ, यानी इसके साथ क्रॉस करेंगे, वहां से आपको एरिया वेक्टर निकल, मैं कह रहा हूं इसका दूसरा तरीका भी है करने का, वेक्टर फॉर्म में अगर आप करेंगे, पहला तो बेसिक सिखाया मैंने पहला तरीका, दूसरा तरीका यह है कि आप एरिया को वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे, तो बताइए एरिया किसके बराबर आएगा, शाबाश, that is equal, यह आएगा four A by five, it is four A by five, I cross J, I cross J किसके बराबर होता है, अगर आपको ये सर्कल याद हो, it is I J and K, what is I cross J, it is K cap, so यहाँ पे आएगा के कैप, फिर क्या आएगा plus five A by three, sorry plus three A by five, है ना, three A by five, J cross J, sorry ये के था यहाँ पे, it was K cap, K cross J क्या आएगा, what is K cross J, K cross J आएगा minus I, so it is minus I cap. ये आपका एरिया वेक्टर हो गया, ये हो गया एरिया, समझ आई बात। अब टॉर्क किसके बराबर होता है, शायद आपको याद हो, टॉर्क होता है एम क्रॉस बी, है ना, M cross B. Okay, what is magnetic dipole moment, current into area, so M current into area के बदले बेटा मैं ये लिखूंगा, तो क्या आएगा four A by five K cap, ये माइनस बाहर निकालेंगे, बनेगा minus three A by five I cap. इसको क्रॉस करना है मैग्नेटिक फील्ड के साथ, वो कितना है बी नॉट, शाबाश, B naught I cap, B naught I cap.
Okay, is this clear no? शाबाश। तो torque magnet dipole moment that is equal to N times current into area. Magnet dipole moment होता है एन आई ए, एरिया ये है, इसको क्रॉस करना है बी नॉट के साथ, मैग्नेटिक फील्ड के साथ। तो देख लीजिए क्रॉस करके क्या आएगा, टॉर्क किसके बराबर आएगा, शाबाश, that is equal, पहले ऐसे लिखेंगे एन आई, ठीक है, ओके, इसको इसके साथ क्रॉस करेंगे, क्या बनेगा, four A by five B naught. What is K cross I, K cross I is J cap, समझ आया, के क्रॉस आई क्या है, जे कैप। ओके, इसके बाद क्या करेंगे, जब इसको इसके साथ क्रॉस करेंगे, आई क्रॉस आई होता है जीरो, यानी करने की जरूरत है नहीं, तो आपका आंसर फिर से वही आया जो पहले आया था, four A N I by five B naught, J cap आपको देगा डायरेक्शन, किसकी डायरेक्शन, टॉर्क की डायरेक्शन, समझ आया। सो ये भी तरीका है करने का, आपकी मर्जी, आप कोई भी तरीका यूज़ कर सकते हैं। यानी अगर आपको एरिया दिया हो, आपको मैग्नेटिक फील्ड दिया हो, ये सारी चीज़ें दी हो, तो आप टॉर्क निकाल सकते हैं। शॉर्ट में याद रखिए, टॉर्क किसके बराबर होता है, एम क्रॉस बी, या टॉर्क जो होता है it is, uh, M B sine alpha. Alpha is the angle between normal to the loop and the magnetic field. समझ आया? तो ये बेसिक चीज़ें हैं जिनसे आप कोई भी क्वेश्चन आप इजीली कर सकते हैं। फाइन, मतलब कभी कभार आपके पास ऐसा भी क्वेश्चन होगा, आ, आपके पास मैग्नेटिक फील्ड दिया होगा I plus two J plus three K, this is given magnetic field. इस मैग्नेटिक फील्ड में आपने एक कॉयल को डाला हुआ है, ठीक है, जिसका एरिया जो है, जिसका एरिया है थ्री जे कैप या टू या four I plus three J cap, four I plus three J cap, fine. ये एरिया है, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये एरिया है। ओके, आपने एक लूप को डाला है जिसमें करंट I flow हो रही है, हमें टॉर्क ढूंढना है, टॉर्क किसके बराबर होगा, ठीक है। ओके, तो हम क्या लिखेंगे, टॉर्क किसके बराबर होता है, एम क्रॉस बी होता है ना। सो टॉर्क क्या आएगा, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट होता है current into area cross B. So torque किसके बराबर आएगा, आई, ए को क्रॉस करना है बी के साथ, ठीक है, यानी एरिया को क्रॉस करना है बी के साथ, तो कर लीजिए इनका क्रॉस, यानी four I plus three J, इसको क्रॉस करना है किसके साथ, I cap plus two J cap plus three K cap. आपको यहाँ से टॉर्क निकल के आएगा। सो फिर से ये अगर आई है, ये जे है, ये के है, तो बताइए पहले इसको करेंगे तीनों के साथ, आई क्रॉस आई पहला वाला जीरो आएगा, वो लिखने की जरूरत नहीं है because I cross आई होता है जीरो। फिर इसको दूसरे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फोर इंटू टू क्या हो गया बेटा, eight. What is I cross J, I cross J होता है के, ये ऑलरेडी आपने पढ़ा होगा। फिर इसको तीसरे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, twelve, four into three is twelve. What is I cross K, I cross K that is minus J, समझ आया, ठीक है। ओके, इसके बाद क्या करेंगे, इसको इसके साथ भी किया, इसको इसके साथ भी मल्टीप्लाई किया, इसको इसके साथ भी किया। अब इसको इसके साथ करेंगे तो क्या आएगा, three into one is three. What is J cross I, J cross I आएगा माइनस के, आया समझ? ओके, अब इसको इसके साथ जे क्रॉस जे तो जीरो बनेगा, वो लिखने की जरूरत नहीं। फिर आएगा थ्री इंटू थ्री is nine, यानी plus nine. What is J cross K, J cross K is I, it is I. अब बस कर लीजिए इसको further solve, you will get the value of the torque. आपको टॉर्क का वैल्यू निकल के आएगा, तो टॉर्क का वैल्यू क्या मिलेगा, आई, शाबाश। पहले आई वाले लिखेंगे तो कितना है, nine I cap, nine I cap, शाबाश। अब जे वाले लिखेंगे तो कितना है, माइनस ट्वेल्व जे कैप। अब के वाले ये एट के हैं, ये माइनस थ्री के हैं, तो होगा plus five K cap. So this will be the torque, ये टॉर्क होगा बेटा। सो शॉर्ट में आपको याद रखना, टॉर्क होता है एम क्रॉस बी या एम बी साइन अल्फा। अब जिस फॉर्म में आपका क्वेश्चन दिया हो आप उस फॉर्म में से इजीली कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, ओके। इसके बाद अब हम आते हैं, हमारे पास और एक टॉपिक है। तो आज अभी तक हमने पढ़ा है कि जब भी किसी करंट लूप को आप बेटा मैग्नेटिक फील्ड में डालेंगे तो वो करंट लूप जो है वो टॉर्क एक्सपीरियंस करेगा, और वो टॉर्क हमेशा किसके बराबर होता है, that torque is always equal to M B sin alpha, where alpha is the angle between the magnetic field and normal to the loop. तो बेटा अब हम स्टार्ट कर रहे हैं मूविंग कॉइल गैल्वानोमीटर, ठीक है। आपके बोर्ड एग्जाम्स में पूछा जाता है ये क्वेश्चन, मूविंग कॉइल गैल्वानोमीटर, ठीक है। बेसिकली ये एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम किसी भी नेटवर्क में करंट को डिटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। हम चेक कर सकते हैं कि करंट है कि नहीं है, फाइन। लेकिन हम इसे मेजरमेंट नहीं कर सकते करंट कितनी है, उसके लिए और एक इंस्ट्रूमेंट है जिसको हम एम मीटर कहते हैं। गैल्वानोमीटर से मेजरमेंट नहीं हो सकती है, ठीक। और इसलिए इसे मेजरमेंट नहीं हो सकती है because galvanometer जो होता है इसका एक डिवीजन, जैसा कि आपने देखा होगा, आपके पास एम मीटर ऐसा होता है, गैल्वानोमीटर को जी लिखा होता है, वोल्ट मीटर को वी लिखा होता है, इसकी नीडल होती है, यहाँ पर डिविजन्स होते हैं, ठीक है। इस तरह से यहाँ से भी डिविजन्स होते हैं, नीडल होती है यहाँ पे। तो गैल्वानोमीटर का एक डिवीजन जो है वो ten raise power minus six ampere measure करता है, यानी इसका एक डिवीजन जब एक बाई डिफ्लेक्ट होगा बाई वन डिवीजन, इसका मतलब ten raise power minus six ampere, यानी वो बहुत कम करंट है। That means you can, uh, measure the current, uh, current by galvanometer, लेकिन स्मॉलेस्ट करंट, और प्रैक्टिकली प्रैक्टिकल सर्किट्स में करंट जो होती है वो एम्पियर्स में होती है, इसलिए गैल्वानोमीटर से आप मेजरमेंट नहीं कर सकते हैं। ये वेरी स्मॉल करंट्स को मेजर करता है और प्रैक्टिकल सर्किट्स में वेरी स्मॉल करंट्स बेटा नहीं होती है, फाइन, ओके। तो फिर से क्या है इसका नाम, गैल्वानोमीटर, मूविंग कॉइल गैल्वानोमीटर क्या है, इंस्ट्रूमेंट which is used, शाबाश, an instrument यूज्ड फॉर किसके लिए? Detection of the current, used for detection of current in a circuit, ठीक है। इसको हम कहते हैं मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर। ओके, इसका प्रिंसिपल क्या है? मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर किस प्रिंसिपल पे बेटा काम करता है? ये भी उसी प्रिंसिपल पे काम करता है जो हम रिसेंटली पढ़े हैं कि जब भी, देखिए इसका प्रिंसिपल क्या है। इसका प्रिंसिपल ये है कि जब भी आप करंट कॉइल को, करंट लूप को मैग्नेटिक फील्ड में डालेंगे, when a current loop is placed in an external magnetic field, it experiences a torque due to which it tends to rotate. इसका प्रिंसिपल यही है। करंट लूप को जब भी आप मैग्नेटिक फील्ड में डालते हैं तो वो लूप रोटेट करने लगता है और जिससे हमें पता चलता है कि करंट है सर्किट में। समझ आई बात? यानी कुछ ऐसा, अगर आपके पास ये मैग्नेटिक फील्ड है बेटा, ठीक है, आपके पास कोई लूप है, सपोज ये आपके पास कोई लूप है, ठीक है, तो क्या होगा अगर आप इसमें किसी तरह से करंट इंड्यूस, अगर इसमें करंट फ्लो होगी, इस लूप के अंदर अगर करंट फ्लो होगी तो करंट की वजह से ये रोटेट करेगा और इसके ऊपर नीडल लगी हुई होती है, जब ये रोटेट करता है नीडल भी रोटेट करती है और हमें पता चलता है कि करंट, अ, करंट है, दैट मीन्स करंट डिटेक्ट हो गई। सो प्रिंसिपल इसका यही है, जब भी आप करंट लूप को मैग्नेटिक फील्ड में डालोगे, when a current loop is placed in an external magnetic field, it experiences a torque due to which it tends to rotate. ये इसका प्रिंसिपल है। फाइन, ओके, अब हम इसकी बेसिक कंस्ट्रक्शन की ओर आएँगे। इसकी कंस्ट्रक्शन से हमें पता चलेगा कि कैसे करंट को डिटेक्ट करता है, ठीक है। तो कंस्ट्रक्शन में क्या-क्या इसके अंदर एलिमेंट्स हैं वो एलिमेंट्स आपको बताने की कोशिश करेंगे। तो मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर की बेटा कंस्ट्रक्शन हम पढ़ेंगे। अभी तक मैंने दो बातें कही हैं, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो करंट को डिटेक्ट करता है। प्रिंसिपल क्या है, जब भी करंट लूप को मैग्नेटिक फील्ड में डालेंगे वो टॉर्क एक्सपीरियंस करता है और वो रोटेट करने लगता है वो लूप। फाइन, तो कंस्ट्रक्शन में सबसे पहले इसमें करंट लूप ही तो होगा, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले हम करंट लूप डालते हैं। करंट लूप जो है मान लीजिए वो मैं कुछ ऐसा बना रहा हूँ, suppose this is the current loop, ठीक है। बेसिकली एक तार होती है जिसमें बहुत सारी टर्न्स होती हैं, कॉपर वायर की ये होती है, ठीक है। सो बेसिकली ये करंट लूप है, इसमें ऐसी कॉपर टर्न्स हैं बहुत सारी, तो रेक्टेंगुलर लूप एक हमने बनाया है। फाइन, ये लूप जो है इसमें बहुत सारी टर्न्स हैं, किसकी टर्न्स हैं, कॉपर कॉयल होती है। फाइन, तो पहला, पहली चीज़ इसके अंदर हो गई। ओके, एक तो करंट लूप है। फाइन, ओके, इसके बाद क्या है, इसके बाद ये करंट लूप जो है इसको हम, आ, सस्पेंड करते हैं बेसिकली फ्रॉम ए सस्पेंशन। हम इसको किसी सस्पेंशन से सस्पेंड करते हैं कुछ ऐसे।
तो यहाँ पर सपोर्ट होता है, बेसिकली एक टॉर्शन हेड होता है, ठीक है। By means of a torsion है, we torsion head, ठीक है। तो हम इसको सस्पेंड करते हैं, इस लूप को हमने कनेक्ट किया हुआ होता है एक और एक तार से, लेकिन ये किसी दूसरे मटेरियल की बनी हुई होती है। ये एक सस्पेंशन होता है, ये हल्का होता है ये सस्पेंशन, और ये जिस मटेरियल की बनी है उसको फॉस्फर ब्रॉन्ज कहते हैं। क्यों ये फॉस्फर ब्रॉन्ज का ही होता है वो बताएँगे आपको, ठीक है, वो बताएँगे। Because phosphor bronze जो है ये, ये मटेरियल जो होता है ये फॉस्फर जब कोई रोटेट करेंगी इस तार जो है, इस तार में ट्विस्ट आ जाएगा, और फॉस्फर ब्रॉन्ज जो होता है वो सॉफ्ट मटेरियल होता है जिसमें इजीली ट्विस्ट हो सकता है। अगर ये कोई और तार होगी उसमें ट्विस्ट होना थोड़ा मुश्किल था, ठीक है। तो ये सस्पेंशन एक वायर है, सस्पेंशन है, लेकिन ये फॉस्फर ब्रॉन्ज का बना है। ये वाली कॉइल जो है ये कॉपर कॉइल है, कॉपर की बनी हुई है, ठीक, ओके। इसके बाद और एक चीज़ है हमारे पास, हमने इस कॉइल को डालना मैग्नेटिक फील्ड में। That means हमारे पास दो मैग्नेट्स होते हैं, मान लीजिए ये दो मैग्नेट्स हैं जिनसे आपको आपने सस्पेंड किया हुआ है, लेकिन ये मैग्नेट जो होते हैं ये इस शेप में कटे हुए होते हैं, ठीक है, ये कर्वेचर, कर्वेचर इनका होता है, वो इसलिए ताकि ये मैग्नेटिक फील्ड को रेडियल बना सके। वो बताएँगे रेडियल मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है। फिलहाल आपके पास ये एक मैग्नेट है बेटा, ये और एक मैग्नेट है। मैग्नेट का काम क्या होगा? शाबाश, मैग्नेट का काम क्या होगा? मैग्नेट का काम होगा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करना। समझ आई बात? ओके। इसके बाद और क्या चीज़ें इसमें होती हैं मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर में सर, और क्या चीज़ें होती हैं? That means north और साउथ मैग्नेट होता है। कॉइल का जो दूसरा एंड होता है ये एक स्प्रिंग के साथ कनेक्ट होता है। किसके साथ बेटा? स्प्रिंग के साथ। Because जब इसमें कॉइल करंट जाएगी ये रोटेट हो जाएगी, स्प्रिंग में ट्विस्ट हो जाएगा और ये स्प्रिंग इसको वापस अपनी पोजीशन पे लाना चाहेगी, फाइन, ताकि जब करंट डिस्कनेक्ट हो इसका टॉर्क जीरो बन जाए, स्प्रिंग इसको वापस जीरो पोजीशन पे लाएगा, इस लूप को अपनी जगह पे लाएगा। तो फिलहाल थोड़ा थोड़ा समझ आ रहा होगा आप लोगों को, ठीक है, ओके। उसके बाद क्या है? उसके बाद यहाँ पर इस तार के साथ हमने एक कंटैक्ट, यहाँ पे जो गैल्वेनोमीटर के दो टर्मिनल्स होते हैं, ये पहला टर्मिनल होता है टी वन और यहाँ से हम दूसरा कनेक्शन उठाते हैं जिसको टर्मिनल टी टू कहते हैं। शायद आपने देखा होगा जो गैल्वेनोमीटर हम ऐसे होता है हमारे पास, उसके ऊपर वो मिरर वगैरह होता है, रीडिंग होती है, नीडल होती है और उसमें दो टर्मिनल्स होते हैं, एक तो रेड होता है और ब्लैक होता है। These are two terminals, यानी वो ये दो टर्मिनल्स हैं जिनके थ्रू आप इस गैल्वेनोमीटर को किसी सर्किट में जोड़ सकते हैं। फाइन, ओके। That means आपके पास करंट लूप है, दो मैग्नेट्स हैं, सस्पेंशन है, स्प्रिंग है, ये भी फॉस्फर ब्रॉन्ज की बनी हुई होती है। These are two terminals T one and T two. और यहाँ पर हमारा एक मेटेलिक आयरन सिलेंडर होता है, इसका काम है मैग्नेटिक फील्ड को रेडियल बना देना। समझ आई बात? इसका काम है मैग्नेटिक फील्ड को क्या बना देना? रेडियल बना देना। समझ आई बात? ओके। तो रेडियल बनाने का क्या मतलब है और हम क्यों ऐसा कर देते हैं, मैं यहाँ पे समझाने की कोशिश करूँगा बेटा आप लोगों को। अगर मैं इसको टॉप से देखूँगा मान लीजिए ये कॉयल जो है सपोज ये सर्कुलर है, थोड़ा समझने के लिए ये सर्कुलर है, ठीक है। तो आपकी कॉयल ये सर्कुलर है और ये दो मैग्नेट्स जो आपके पास हैं, जो टॉप से ऐसे दिखेंगे, ये दो मैग्नेट्स होंगे हमारे पास, ठीक है। सो that means ये मैं टॉप से इसका टॉप व्यू देख रहा हूँ। सपोज ये कॉयल सर्कुलर है तो टॉप से सर्कल दिखेंगे और ये दो मैग्नेट्स होंगे, ठीक है, ओके। तो कर्वेचर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड एक ही पॉइंट की ओर होगा, आप देख लीजिए कर्वेचर की, वरना मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेट होता, लेकिन इस कर्वेचर की वजह से देखिए मैग्नेटिक फील्ड को हम फोकस करवा सकते हैं किसी पर्टिकुलर रीजन में ताकि मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग प्रोड्यूस हो। समझ आई बात? ओके। और ये आयरन सिलेंडर जो इसके अंदर हमने डाला हुआ है, ये आयरन सिलेंडर जो बेसिकली आयरन सिलेंडर का ही अगर मैं समझा रहा हूँ, मैग्नेटिक फील्ड इसको परपेंडिकुलर रहेगा, यानी इस लूप के प्लेन को हमेशा मैग्नेटिक फील्ड परपेंडिकुलर रहेगा और अल्फा हमेशा 90 डिग्री होगा, that mean torque हमेशा जो होगा that will be maximum. समझ आई बात? सो ये बेसिक चीज़ है, इसीलिए हम एक तो इसको कर्व्ड काटते हैं इन मैग्नेट्स को और ये सिलेंडर हम डालते हैं ताकि मैग्नेटिक फील्ड जो है वो इस कॉइल के प्लेन को हमेशा क्या रहे, परपेंडिकुलर, ठीक है, ओके। अब इसका वर्किंग, ये बेसिकली इसका कंस्ट्रक्शन हो गया, अब इसकी वर्किंग समझाएँगे। बस वर्किंग बहुत सिंपल है। और एक चीज़ लेकिन कंस्ट्रक्शन में है, कंस्ट्रक्शन में बेटा यहाँ पे मिरर अरेंजमेंट होता है, मिरर अरेंजमेंट और नीडल होती है। आप फिलहाल समझ लीजिए यहाँ पर एक नीडल रखी है, इसके साथ हमने कंटेक्ट का कनेक्ट की हुई है एक नीडल, फाइन, हमने एक नीडल कनेक्ट की हुई है। तो अब हम बेटा इसकी वर्किंग की ओर आएँगे। देख लीजिए वर्किंग इसका बहुत बेसिक है, बहुत सिंपल है। जब भी मुझे किसी करंट में, किसी सर्किट में करंट को सपोज डिटेक्ट करना है, मैं इस, इस गैल्वानोमीटर को जोड़ूँगा, मैं इस गैल्वानोमीटर को जोड़ूँगा उस सर्किट में, ठीक है। यहाँ पे मैं अभी बता रहा था कि यहाँ पे एक नीडल रखी हुई होती है जो इसके साथ कंटैक्ट कनेक्ट है। मुझे किसी सर्किट में करंट मेजर करनी है तो मैं ये दो टर्मिनल्स वहाँ पर जोड़ूँगा। अगर उस सर्किट में करंट होगी तो वो करंट यहाँ से भी फ्लो होगी, और जब वो करंट यहाँ से फ्लो होगी इस लूप में भी फ्लो होगी। ऑलरेडी ये लूप हमने मैग्नेटिक फील्ड में डाल रखा हुआ है, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है। सो, जो ही इसके थ्रू करंट फ्लो होगी, करंट लूप मैग्नेटिक फील्ड में डालेंगे तो वो रोटेट होने लगेगी। ये यानी ये वाले लूप में टॉर्क एक्ट करेगा जिसको हम डिफ्लेक्टिंग टॉर्क कहते हैं, that mean ये लूप रोटेट करने लगेगी। जब ये लूप रोटेट करने लगेगी, इसके ऊपर जो नीडल है वो भी रोटेट करेगी, और ऊपर से जब हम देखेंगे हमें नीडल रोटेट हुई दिखती नजर आएगी, तो इसका मतलब है कि करंट इसमें है, यानी एक्सटर्नल सर्किट में करंट है। समझ आ रही है बात? मैं रिपीट कर रहा हूँ, जिस सर्किट में हमें देखना है कि करंट है कि नहीं, हम इसको जोड़ेंगे उस सर्किट में, और सर्किट में अगर करंट होगी तो वो करंट बेटा यहाँ से भी फ्लो करेगी। जब इस लूप में करंट फ्लो करेगी, ये लूप को हमने मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है, तो करंट लूप जब हम मैग्नेटिक फील्ड में डालते हैं वो रोटेट करती है, that means ये रोटेट करेगी, यहाँ पर जो नीडल रखी है हमने वो भी रोटेट करेगी और हमें पता चलेगा कि करंट है, सो डिटेक्ट हो गई करंट। लेकिन एक बात है, अब जब ये लूप रोटेट करेगी, रोटेट करेगी, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क की वजह से ये लूप रोटेट करेगी, ये स्प्रिंग में एक रेस्टोरिंग टॉर्क वजूद में आ जाएगा, ठीक है। जो रेस्टोरिंग टॉर्क चाहेगा कि ये लूप अपनी जगह पे वापस आए, लेकिन इनिशियली इसमें रेस्टोरिंग टॉर्क बहुत कम होगा because ये थोड़ा ही डिफ्लेक्ट हुआ है। डिफ्लेक्टिंग टॉर्क की वजह से रोटेट रोटेट होगी, रोटेट होगी, रोटेट होगी, जितना ये रोटेट होगी उसमें इतना ही ज़्यादा ट्विस्ट आएगा, यानी इसमें रेस्टोरिंग टॉर्क भी जो है वो भी बढ़ेगा। एक टाइम ऐसा आएगा जब डिफ्लेक्टिंग टॉर्क रेस्टोरिंग टॉर्क के बराबर होगा, उस टाइम पे ये लूप रुक जाएगा, ये नीडल बेटा जो है वो भी रुक जाएगी। समझ आ रही है बात? That means ये कब रुकेगा प्रोसीजर, जब डिफ्लेक्टिंग टॉर्क किसके बराबर हो, रेस्टोरिंग टॉर्क के। और जब हम डिस्कनेक्ट इसको करेंगे, इस रेस्टोरिंग टॉर्क की वजह से ये वापस अपनी जगह पे आ जाएगा, because इसमें डिफ्लेक्टिंग टॉर्क जीरो होगा, because हमने इसको डिस्कनेक्ट किया है, इसमें कोई करंट नहीं है। तो अब यही इसका बेसिक है, बेसिक वर्किंग यही है। जब इसको हम कनेक्ट करेंगे लूप रोटेट करेगी, नीडल नीडल रोटेट करेगी, यानी इसका मतलब करंट है, और करंट की वजह से डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होगा इस स्प्रिंग में, लेकिन रेस्टोरिंग टॉर्क होगा। तब तक ये मोशन होता जाएगा, तब तक ये लूप रोटेट करेगा, जब डिफ्लेक्टिंग टॉर्क किसके बराबर हो जाए, रेस्टोरिंग टॉर्क के, उस टाइम पे ये लूप रुक जाएगा, ये नीडल या पॉइंटर जो हमारे पास है उसकी मूवमेंट रुक जाएगी। Fine. Now what is deflecting torque, हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, it is equal to M B sine alpha, है ना। करंट की वजह से जो टॉर्क इसमें एक्ट होगा। रेस्टोरिंग टॉर्क किसके बराबर होता है इसमें, that is equal to K times theta. Theta जो है वो ट्विस्ट है, इसमें कितना ट्विस्ट प्रोड्यूस हुआ या ये नीडल कितनी रोटेट हो गई, समझ आया। So theta is the twist produced in the spring, ठीक है। So it is M B sine alpha हमेशा 90 होता है because field radial है, ये अरेंजमेंट की वजह से फील्ड रेडियल बना है, यानी मैग्नेटिक फील्ड हमेशा 90 डिग्री का एंगल बना रहा होगा लूप के नॉर्मल के साथ। और यहाँ पे क्या आएगा, it is K times theta. What is magnetic dipole moment of the loop, current into area, तो एम के बदले लिखेंगे आई इंटू एरिया, ठीक है। I is, uh, या because इसमें अगर एन टर्न्स होंगी तो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट किसके बराबर आएगा, N times current into area. B is magnetic field, sine 91, it is K theta, समझ आया। सो थीटा का अगर वैल्यू निकालेंगे क्या बनेगा, N A B by K into I, that is equal to theta. So theta जो है it is, ये सारा कांस्टेंट है, N is number of turns in the loop, वो कांस्टेंट है, लूप का एरिया कांस्टेंट है, बी मैग्नेटिक फील्ड वो भी कांस्टेंट है, ये स्प्रिंग कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है। तो थीटा किसके बराबर आएगा, इसको एक ही कांस्टेंट हम नाम देंगे galvanometer constant, that means theta is equal to G I. तो यहाँ से पता चल रहा है थीटा जो है it is directly proportional to I, यानी थीटा is the deflection, यानी इसमें जितनी करंट ज़्यादा होगी, जितनी ज़्यादा सर्किट में करंट होगी, उतना ज़्यादा डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस होगा, उतना ही इसमें ज़्यादा ट्विस्ट प्रोड्यूस हो जाएगा। So deflection produce is directly proportional to current flowing in the coil. और यहाँ पर और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बता दें, डिफ्लेक्शन, डिफ्लेक्टिंग एंगल जो है, that mean deflection और करंट जो है ये इनके बीच में लीनियर रिलेशन है। तो that means इसकी स्केल जो होती है, इसकी स्केल होती है linear scale. Moving coil galvanometer की स्केल क्या होती है बेटा, लीनियर स्केल। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना।
सो, आज हमने ये सीखा यहाँ पे कि मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर क्या होता है, ये करंट डिटेक्ट करता है, इसका प्रिंसिपल क्या है, ये किस प्रिंसिपल पे काम करता है। जब भी करंट लूप को आप मैग्नेटिक फील्ड में डालेंगे ये टॉर्क एक्सपीरियंस करेगा। फिर इसका हमने कंस्ट्रक्शन पढ़ा, हमारे पास इसमें कॉपर वायर होती हैं, दो मैग्नेट्स होते हैं, सस्पेंशन फास्फोर ब्रोंज का होता है, ये स्प्रिंग फास्फोर ब्रोंज की बनी हुई होती है, ठीक है, मिरर एंड पॉइंटर अरेंजमेंट हमारा होता है। सो ये सारी चीज़ें। फिर हमने ये देखा जब भी हम इसको सर्किट में कनेक्ट करेंगे इसमें करंट फ्लो होगी, ये रोटेट करेगी, नीडल भी डिफ्लेक्ट होगी और हमें पता चलेगा कि करंट है, ठीक है। स्प्रिंग का काम क्या है? स्प्रिंग का काम है आ, इसको, इस नीडल को रोटेट होते होते एक जगह पे रोक लेना जहां पर ये सेम हो, और जब हम इसको डिस्कनेक्ट करेंगे सर्किट में इसमें करंट ज़ीरो हो जाएगी, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क ज़ीरो बनेगा, लेकिन रेस्टोरिंग टॉर्क तो होगा, वो स्प्रिंग को इसको वापस अपनी जगह पे, इस लूप को वापस अपनी जगह पे लाएगा और ये नीडल जो है वो वापस ज़ीरो पे आ जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे हमने ये सीखा इसमें जो डिफ्लेक्शन होगा that depends upon the current linearly, ठीक है, इसलिए इसको हम लीनियर इंस्ट्रूमेंट भी कहते हैं, ओके, लीनियर डिवाइस भी कहते हैं। अब इसमें एक दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, करंट सेंसिटिविटी क्या होती है और वोल्टेज सेंसिटिविटी क्या होती है, ठीक है। सेंसिटिविटी का मतलब है कि इंस्ट्रूमेंट कितना सेंसिटिव है, ये स्मॉल चेंजेस को कितना सेंस करता है, ठीक है ना। तो अब हम बात करेंगे किसकी, करंट सेंसिटिविटी की। करंट सेंसिटिविटी का क्या मतलब है, ठीक है। तो देख लीजिए करंट सेंसिटिविटी का मतलब क्या है। करंट सेंसिटिविटी का मतलब है deflection produced per unit current flowing through it, यानी अगर इसमें unit ampere one ampere current flow करेगी तो इसमें कितना डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस होगा, उसको हम कहते हैं क्या, करंट सेंसिटिविटी, ठीक है। डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस्ड, इसमें कितना डिफ्लेक्शन होगा, ये नीडल कितनी डिविएट हो जाएगी, deflection produced per unit current flowing through it, it is called as current sensitivity. So theta का वैल्यू मैं ये पुट करूंगा, देख लीजिए थीटा का वैल्यू मैं ये पुट करूंगा तो क्या मुझे मिलेगा, N A B I by K. Theta का ये वैल्यू मैंने पुट किया, डिवाइड में करना है ना आई, आई कैंसिल हो जाएगा, यानी ये बनेगा N B A by K. So current sensitivity किसके बराबर आई, what is current sensitivity equal, current sensitivity किसके बराबर आएगी बेटा, that is equal to N B A by K. यानी करंट सेंसिटिविटी जो होती है ये किस किस चीज़ पे डिपेंड करती है, नंबर ऑफ टर्न्स पे। यानी अगर आप इसमें ज़्यादा टर्न्स रखेंगे ना तो ये करंट सेंसिटिविटी इसकी ज़्यादा होगी, यानी कम करंट फ्लो होने से भी ये बहुत ज़्यादा डिफ्लेक्ट होगा। समझ आई बात? ओके। करंट सेंसिटिविटी किस चीज़ पे डिपेंड करती है, मैग्नेटिक फील्ड पे। ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड अगर स्ट्रांग होगा तो करंट सेंसिटिविटी ज़्यादा होगी।
एरिया अगर ज़्यादा होगा करंट सेंसिटिविटी ज़्यादा होगी। स्प्रिंग कांस्टेंट अगर कम होगा यानी स्मूथ स्प्रिंग होगा, सॉफ्ट स्प्रिंग होगा, करंट सेंसिटिविटी ज़्यादा होगी, यानी ज़्यादा डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस होगी कम करंट के फ्लो होने से भी। So what is current sensitivity? Deflection produced per unit current flowing through the galvanometer. Current sensitivity किन पैरामीटर्स पे डिपेंड करती है? नंबर ऑफ टर्न्स पे, मैग्नेटिक फील्ड पे, एरिया पे और स्प्रिंग कांस्टेंट पे। समझ आया? ओके, इसको हम कहते हैं करंट सेंसिटिविटी। इसके बाद और एक टर्म है जिसको हम कहते हैं वोल्टेज सेंसिटिविटी, वो भी बराबर ऐसा ही है। वोल्टेज सेंसिटिविटी का मतलब है deflection produce per unit applied voltage, यानी वोल्टेज सेंसिटिविटी की जब हम बात करते हैं, what do you mean by voltage sensitivity? Voltage sensitivity जो होता है it is deflection produced per unit applied potential difference. अगर हम टर्मिनल्स के across 1 volt potential difference apply करेंगे तो कितना डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस हुआ उसको कहते हैं वोल्टेज सेंसिटिविटी। करंट सेंसिटिविटी का मतलब था जब इसके थ्रू 1 एम्पियर करंट जाएगी तो ये कितना डिफ्लेक्ट, डिफ्लेक्शन कितना होगा, उसको हम करंट सेंसिटिविटी कहते थे। यहाँ पर वोल्टेज सेंसिटिविटी से क्या मतलब है, कितना डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस होगा जब हम 1 वोल्ट इसके अक्रॉस अप्लाई करेंगे potential difference. So V S किसके बराबर आएगा, थीटा का वैल्यू मैं पुट करूंगा जो ऑलरेडी हमने अभी अभी पढ़ा था। थीटा का वैल्यू क्या आएगा, N A B I by K, समझ आया? डिवाइड में क्या आएगा, this the value of theta. V is the potential difference applied. V किसके बराबर होता है, अगर इसके थ्रू करंट I है, इसकी रेजिस्टेंस R है, इस वायर की रेजिस्टेंस, सो V के बदले क्या आएगा, I into R. ये लीड्स की रेजिस्टेंस या spring resistance is assumed to be zero, ठीक है। सो आई आई का वैल्यू क्या, ये कटेगा। So what is voltage sensitivity equal to N A B by K into R. समझ आया? करंट सेंसिटिविटी भी इन्हीं चीज़ों पे डिपेंड करती है, वोल्टेज सेंसिटिविटी भी इन्हीं चीज़ों पे डिपेंड करती है, लेकिन सिवाय और एक चीज़ है रेजिस्टेंस ऑफ the coil. यानी अगर आपको वोल्टेज सेंसिटिविटी ज़्यादा रखनी है, आप चाहते हो ज़्यादा डिफ्लेक्शन हो, रेजिस्टेंस इस वायर की होनी चाहिए कम, इसीलिए हम कॉपर कॉइल यूज़ करते हैं जिसकी रेजिस्टेंस बहुत कम होती है। समझ आया? So this is all about voltage sensitivity. Okay, अब इसके बाद और एक लास्ट पॉइंट है, सेंसिटिव गैल्वानोमीटर किसको कहते हैं? किस गैल्वानोमीटर को बेटा आप सेंसिटिव गैल्वानोमीटर कहते हैं? Most important point to be noted, ठीक है। सेंसिटिव गैल्वानोमीटर का मतलब क्या है? सेंसिटिव गैल्वानोमीटर उस गैल्वानोमीटर को हम कहते हैं जो कम करंट के फ्लो होने से भी जिसमें ज्यादा डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस हो, ठीक है। हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है डिफ्लेक्शन किसके बराबर होता है, N B A by K into I. ये फॉर्मूला हमने अभी अभी पढ़ी है, ये थीटा डिफ्लेक्शन होता है। सो, मैं क्या चाहता हूं, मैं चाहता हूं डिफ्लेक्शन ज्यादा हो। सेंसिटिव गैल्वानोमीटर उसको हम कहते हैं जिसमें करंट अगर कम भी होगी ना, डिफ्लेक्शन ज्यादा होनी चाहिए। सो थीटा कब ज्यादा होगा, डिफ्लेक्शन कब ज्यादा होगा, ये तो कम है, that means ये वाली टर्म अगर ज्यादा होगी, यानी सेंसिटिव गैल्वानोमीटर उस सेंसिटिव उस गैल्वानोमीटर को हम कहते हैं जिसमें कम करंट के फ्लो होने से भी डिफ्लेक्शन लेकिन बहुत ज्यादा हो, जिसमें थोड़ी ही करंट क्या गई वो ज्यादा डिफ्लेक्शन दिखाएगा, अच्छा गैल्वानोमीटर।
सो थीटा ज़्यादा होने के लिए हमने ये कहा अगरचे ये कम भी होगा लेकिन ये ज़्यादा होना चाहिए। दैट मीन सेंसिटिव गैल्वानोमीटर के लिए नंबर ऑफ टर्न्स बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। अगर इस गैल्वानोमीटर में टर्न्स बहुत ज़्यादा है तो ये सेंसिटिव गैल्वानोमीटर होगा। मैग्ने इस, लेकिन हम नंबर ऑफ टर्न्स बहुत ज़्यादा भी नहीं रख सकते, उससे गैल्वानोमीटर बल्कि हो जाएगा, ठीक है। सो ज़्यादा टर्न्स रखने से सेंसिटिविटी तो अच्छी होगी लेकिन ये बल्कि हो जाएगा। ओके, मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा हो, ठीक है ना, थीटा ज़्यादा होने के लिए बी ज़्यादा, उसके लिए हम हॉर्स मैग्नेट्स यूज़ करते हैं जो स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करते हैं, जिसकी वजह से गैल्वानोमीटर सेंसिटिव बन जाएगा। एरिया होना चाहिए ज़्यादा, लेकिन अगर इसका एरिया बहुत ज़्यादा हमने रखा कॉइल का, इसका साइज बढ़ जाएगा, दैट मीन्स एरिया भी ज़्यादा नहीं रख सकते हैं। ओके, स्प्रिंग कांस्टेंट होना चाहिए कम, ठीक है, तो वो वो हम कम तो रखते हैं, क्यों? बिकॉज ये फास्फर ब्रॉन्ज का बना है, वो सॉफ्ट मटेरियल है, उसका स्प्रिंग कांस्टेंट कम होता है, फास्फर ब्रॉन्ज उसको कहते हैं, फास्फर ब्रॉन्ज मटेरियल उसको हम कहते हैं, समझ आया? सो के हम कम रखते हैं ताकि थीटा ज़्यादा हो, ताकि डिफ्लेक्शन ज़्यादा हो और ये गैल्वानोमीटर क्या बन जाए, सेंसिटिव गैल्वानोमीटर, ठीक है। So what do you mean by sensitive galvanometer? एक ऐसे गैल्वानोमीटर को सेंसिटिव गैल्वानोमीटर क्या कह सकते हैं which produces large deflection even for the smaller currents. So highly sensitive galvanometer के लिए N क्या होना चाहिए, ज़्यादा, मैग्नेटिक फील्ड भी क्या होना चाहिए, ज़्यादा, एरिया भी होना चाहिए ज़्यादा, स्प्रिंग कांस्टेंट होना चाहिए कम। ऐसे गैल्वानोमीटर को हम फिर क्या कहते हैं, सेंसिटिव गैल्वानोमीटर, ठीक है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे एमीटर क्या होता है और वोल्ट मीटर क्या होता है, कैसे गैल्वानोमीटर से हम एमीटर और वोल्ट मीटर बनाते हैं। Thank you very much.